वीडियो देखने वालों को नमस्ते। तो आज हम बात करने जा रहे हैं agni 5 missile के बारे में और साथ में चाइना की df-41 missile के बारे में। तो एक है हमारी इंटरकॉन्टिनेंटल Ballistic Missile जो कि हमारी हाईएस्ट रेंज वाली जो है वो मिसाइल है। साथ में चाइना की जो है वो भी Ballistic Missile है और वो भी एक हाईएस्ट रेंज वाली जो है चाइना की मिसाइल है। अब दोनों के बीच में जो है अगर हम कंपैरिजन करें तो कौन सा बेहतर होगा उसको हम समझेंगे, क्योंकि India और चाइना जो है एक राइवल है। तो पहले अगर हम बात करें अग्नि 5 की, तो इसके जनरल स्पेसिफिकेशन को समझें तो 49 टन इसका वेट है, तो लगभग 50 टन बोल लीजिए। 17.5 मीटर जो है इसकी लंबाई है। 5500 किलोमीटर इस मिसाइल की ऑफिशियल रेंज है, लेकिन अनऑफिशियली जो है ये माना जाता है कि ये जो मिसाइल है ये 8000 किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी तक मार कर सकती है। तो कुछ डिप्लोमेटिक रीज़न के कारण जो है हमने अपनी मिसाइल की रेंज को कम बताया है, और कम बताने का रीज़न ये है कि हमारा दुश्मन जो है वो चाइना है, तो चाइना पूरा कवर हो जाए उतनी ही रेंज तक हमको दिखाना है, तो 5500 किलोमीटर में वो काम हो जाता है। हमको ऐसा प्रोजेक्ट नहीं करना है कि हम पूरी दुनिया पे राज करने की इच्छा रखते हैं, इसलिए हम जो है उसको बढ़ा के नहीं बताते, एक्चुअल जो है उससे कम ही बताते हैं। लेकिन जो रेंज बताई जाती है, जो दुनिया भर के साइंटिस्ट हैं वो सब जो है उन्होंने जब ट्रैक किया सैटेलाइट से कि जो हाई, जिस हाइट तक वो जाती है उस हाइट से जो है डिस्टेंस का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, तो ये 8000 किलोमीटर वाली रेंज की मिसाइल एक्चुअल में हो जाती है। सर्कुलर एरर प्रोबेबिलिटी जो है इसकी काफ़ी अच्छी है, 10 से 50 मीटर की है। इसका मतलब यह है कि जो एरर होने की रेंज है वो बड़ी छोटी है, तो 10 से 50 मीटर ही जो है अपने लक्ष्य से जो है ये इधर उधर होती है। थ्रस्ट वेक्टर कंट्रोल सिस्टम इसमें लगा हुआ है, तो ये थ्रस्ट वेक्टर कंट्रोल सिस्टम जो है क्या करता है, ये एक्स्ट्रा मनूवरेबिलिटी देता है मिसाइल को। इसको जो है एट बाई एट के ट्रांसपोर्टर इरेक्टर लॉन्चर व्हीकल से जो है कहीं भी ले जाया जा सकता है और लॉन्च किया जा सकता है। टर्मिनल फेस में जो इसकी स्पीड होती है वो 24 मैक की होती है, यानी इस जो साउंड की स्पीड है उससे 24 गुना ज़्यादा। अगर उसको हम पर सेकंड में देखें तो 8 किलोमीटर पर सेकंड, तो 8 किलोमीटर एक सेकंड में जो है ये मिसाइल भागती है। तो इस प्रकार की जो मिसाइल होती है उसको इंटरसेप्ट करना जो है बड़ा मुश्किल काम होता है, क्योंकि स्पीड बहुत ज़्यादा है, आपके पास रिएक्ट करने को टाइम कम रहेगा। कन्वेंशनल हथियार भी ये ले जा सकती है, साथ में न्यूक्लियर हथियार भी। अब चाइना की Dongfeng 41 missile के बारे में बात करें तो रेंज इसकी काफ़ी ज़्यादा है, 12,000 से लेके 15,000 किलोमीटर तक जो है इसकी रेंज है।
तो चाइना जो है उसका मेन टारगेट जो है वो अमेरिका रहता है, तो अमेरिका कवर हो जाए उस प्रकार से जो है उसने इसको बनाया है, डेवलप किया है। तो पंद्रह हज़ार तक जो है इसकी मारक क्षमता है और इस क्षमता के साथ जो है ये दुनिया की दूसरी सबसे लंबी दूरी की मिसाइल हो जाती है। इससे ऊपर जो है रशिया की मिसाइल है जो कि सोलह हज़ार किलोमीटर तक मार कर सकती है। स्पीड इसकी भी टर्मिनल फेस में मार्क ट्वेंटी फाइव तक है। इसमें जो है एम I R V capacity है और बारह वॉरहेड जो है एक ही मिसाइल के अंदर लगाए जा सकते हैं, यानी कि एक ही मिसाइल से जो है आप बारह अलग-अलग जगह को हिट कर सकते हो। और इसकी जो सर्कुलर एरर प्रोबेबिलिटी है वो है पाँच सौ मीटर, तो अपने लक्ष्य से जो है ये आधा किलोमीटर इधर उधर हो सकती है। तो ये चीज़ जो है हो जाती है। अब हम कंपैरिजन कर लेते हैं दोनों मिसाइलों का कि क्या चीज़ जो है ज़्यादा बेहतर है। तो पहले हम समझें ज़रा टेक्निकल एस्पेक्ट। तो अग्नि फाइव जो मिसाइल है वो सॉलिड प्रोपेलेंट पर चलती है और Dongfeng मिसाइल जो है वो लिक्विड प्रोपेलेंट पर चलती है। तो एक में है सॉलिड ईंधन और एक में है लिक्विड ईंधन। तो सॉलिड ईंधन का एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। फ़ायदा ये होता है कि आप मिसाइल को पहले से ही लोड करके तैयार करके रख सकते हो, जब फायर करना हो इमीडिएटली उसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो लिक्विड प्रोपेलेंट होते हैं उन उसमें क्या होता है कि मिसाइल को पहले खड़ा करके फिर उसमें लिक्विड ऑक्सीजन भरी जाती है, फिर लिक्विड फ्यूल भरा जाता है और ये काम तभी किया जाता है जब इसका यूज़ करना होता है। तो पहले से जो है हम भर के इसको नहीं रख सकते, तो ये इसमें खामी रहती है। अब इसी खामी का सबसे बड़ा जो दुष्प्रभाव होता है वो ये होता है कि अगर इस मिसाइल को आपको लॉन्च करना है तो पहले आपको लॉन्चर तक ले जाना है, फिर एक हफ्ता तक आपकी रिफ्यूलिंग वगैरह ये सारा काम चलेगा, लिक्विड फ्यूल ये सारा सब आपको लोड करना है। यानी कि इस मिसाइल को अगर आपको फायर करना है तो आपको एक हफ्ते का प्रिपरेशन टाइम चाहिए। वहीं सॉलिड प्रोपेलेंट वाली है उसके साथ ऐसी कोई समस्या नहीं है, तुरंत इसको फायर किया जा सकता है। तो हमारे पास जो है बहुत ही अच्छा सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम हमने बना लिया, अच्छा खासा नेविगेशन हम कर सकते हैं, दुश्मन पर नज़र रख सकते हैं, कई हमारी जासूसी सैटेलाइट भी हैं। तो चाइना अगर इस मिसाइल को फायर करना चाहेगा, लॉन्च करना चाहेगा, तो पहले वो बाहर निकाल के लाएगा, इनको लॉन्चर्स पर खड़ा करेगा, फिर इन पे फ्यूल डालेगा। तो इस पूरे प्रोसेस पे जो कई दिन लगेंगे उसमें हम इसको इजीली ट्रैक कर लेंगे कि हम पर मिसाइल हमला होने की कोशिश की जा रही है और हम अपनी तैयारी कर लेंगे। ये मौका जो है अग्नि नहीं देगी। अग्नि को आप अंदर ही छुपा के रख सकते हैं, सॉलिड फ्यूल है तो प्रॉब्लम नहीं है, इमीडिएटली आप इसको कहीं से भी लॉन्च करके फायर कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज मिल जाता है agni missile में, जो कि आपको Dongfeng में नहीं मिलता, कि हम स्ट्राइक जो है बड़ी जल्दी कर सकते हैं, जो कि इस मिसाइल के साथ नहीं किया जा सकता।
अगली कंपैरिजन वाले पॉइंट पे आए एक्यूरेसी का। तो चाइनीज़ मिसाइल है, उसकी अगर हम सर्कुलर एरर प्रोबेबिलिटी देखें तो वो 500 मीटर की है, यानी कि अपने लक्ष्य से 500 मीटर ये आगे पीछे हो जाती है, इधर उधर हो जाती है। अग्नि की बात करें तो इसका जो सीईपी है वो 20 मीटर से भी कम है, यानी कि जहां इसको दागा जा रहा है ये वहीं जाएगी, उससे बस 20 मीटर इधर उधर हो जाती है। तो देखिए एक्यूरेसी कितनी ज़्यादा है। और अग्नि जो है एक्चुअल में दुनिया की सबसे ज़्यादा एक्यूरेट मिसाइल है, मतलब अमेरिका और रशिया की भी इतनी कम सीईपी वाली मिसाइलें नहीं है। तो ये एक बहुत स्पेशल अचीवमेंट है हमारा। अब देखिए अगर आपको परमाणु हमला करना है तो सीईपी वाली चीज़ जो है ज़्यादा मायने नहीं रखती कि आपका परमाणु बम अगर 500 मीटर इधर उधर गिर जाए तो आपका कोई खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो तबाही इतनी ज़्यादा करता है। लेकिन अगर आपको मिसाइल से कन्वेंशनल अटैक करना है तो ये चीज़ बड़ी मैटर करती है कि हमको अगर एक पर्टिकुलर चाइनीज़ लोकेशन पर ही हमला करना है और अग्नि से करना है तो अग्नि बड़ा अच्छा काम कर लेगी ये। लेकिन यही काम आप चाइना की Dongfeng से कराने जाएंगे और 500 मीटर इधर उधर हो गई तो हो सकता है वो लक्ष्य ही उस पर निशाना लगा ना लगा पाए, कहीं और चली जाए। तो अगर इसी मिसाइल से आपको कन्वेंशनल अटैक करना हो तो अग्नि बेस्ट है, और अगर आप यही Dongfeng से करेंगे तो ये रिलायबल नहीं है, 500 मीटर जो है उस समय काफ़ी बड़ी चीज़ हो जाती है। लेकिन न्यूक्लियर अटैक में जो है ये चीज़ मायने नहीं रखती, क्योंकि आपको पता ही है कि परमाणु हथियार जो है बहुत बड़ा डैमेज करते हैं, तो 500 मीटर इधर उधर से फ़र्क नहीं पड़ता। अब एक और चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो है MIRV कैपेसिटी। तो MIRV यानी कि मल्टीपल इंडिपेंडेंट री एंट्री व्हीकल। तो इसमें क्या होता है कि एक ही मिसाइल के अंदर कई सारे वॉरहेड लगाए जाते हैं। तो जैसा आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि एक मिसाइल के टॉप वाले पोर्शन में 6-7 आपको वॉरहेड लगे हुए दिख रहे हैं। अब agni 5 missile में ये कैपेसिटी है या नहीं है, ये चीज़ कंफर्म नहीं है। हमारी तरफ से ना इस चीज़ को नकारा जाता है ना इस चीज़ को स्वीकार किया जाता है। हम बोलते ही नहीं, कुछ कमेंट ही नहीं करते, ना ना बोलते हैं ना हाँ बोलते हैं। तो ऐसी बातें कही जाती हैं लेकिन कंफर्म नहीं है कि कहा जाता है कि Agni 5 2 से 10 वॉरहेड जो है वो ले जा सकती है। और ये चीज़ जो है काफ़ी मायने रखती है, क्योंकि अगर आपको एक ही मिसाइल से कई जगह हमले करने हैं और आपको ये देखना है कि हमारी मिसाइल जो है इंटरसेप्ट भी ना हो पाए, तो MIRV कैपेसिटी बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो चाइना की df-41 में MIRV कैपेसिटी है और ये कंफर्म्ड है, वो इसको बोलते हैं कि है हमारे में। तो 6 से 10 वॉरहेड जो है उनकी मिसाइल में रखे जा सकते हैं, यानी कि 6 से 10 लक्ष्यों को जो है एक साथ निशाना बनाया जा सकता है अग्नि से दो से दस के बीच में। लेकिन अग्नि वाली बात जो है वो कंफर्म नहीं है, है या नहीं है, लेकिन डी एफ फोर्टी वन के बारे में बात कंफर्म है। तो कंक्लूजन अगर हम निकालें तो अग्नि फाइव जो है काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट है, काफ़ी एजाइल है, लॉन्च करना बड़ा ईजी है। डी एफ फोर्टीन के साथ आपको बहुत लंबी रेंज मिल जाती है, साथ में जो है उसके साथ जो है आपको एक confirm M I R V capacity मिलती है। अग्नि के बारे में इस चीज़ पर क्वेश्चन मार्क है। तो अगर देखा जाए तो अग्नि हमारी पूरी ज़रूरतों को पूरा कर देती है। तो भले ही कंपैरेटिवली कहीं उन्नीस कहीं बीस ऐसा हमें दिखता है, लेकिन हमारी ज़रूरत पूरी हो जाती है। चाइना का पूरा एरिया कवर होता है, पाकिस्तान का पूरा एरिया कवर होता है, लॉन्च करने में बड़ी आसान है, ये काफ़ी मनूवरेबल है, तो स्ट्राइक कैपेसिटी भी बहुत अच्छी है, एक्यूरेसी भी अच्छी, तो हमारी जो ज़रूरत है वो पूरी ये परफेक्टली कर देता है और चाइना की ज़रूरत है वो वो भी कर दे। अब देखिए Ballistic Missile से परमाणु हमला अगर किया जाए तो ये तो दोनों देशों के लिए ही बर्बादी वाली बात होती है और कोई भी देश जो है ऐसी चीज़ें करेंगे नहीं। तो कुछ हथियार जो है वो इस्तेमाल करने के लिए नहीं होते, सामने वाले को सिर्फ डराने के लिए होते हैं कि हमारे पास भी ये चीज़ है, अगर तुमने कुछ किया तो हम भी कर देंगे। तो इस काम के लिए जो है रहते हैं ना हमें अग्नि फाइव इस्तेमाल करना पड़ेगा कभी और ना ही चाइना को Dongfeng. लेकिन कंपैरिजन का अगर करा जाए तो दोनों ही मिसाइलें अच्छी हैं, हमारी ज़रूरत जो है हमारे उसमें हो जाती है। वॉर वाले केस में अग्नि में एडवांटेज रहेगा क्योंकि हमने देख लिया कि लॉन्च ईजीली कर सकते हैं, एक्यूरेसी ज़्यादा बेहतर है, मनूवरेबिलिटी भी बेहतर है। तो अग्नि जो है टेक्निकली और क्वालिटी वाइज जो है काफ़ी अच्छी मिसाइल हो जाती है Dongfeng के मुकाबले। तो ये रही आज की बात, इस पर आप अपने कमेंट्स रखिए, फिर मिलेंगे। जय।